और आज का हमारा टॉपिक है Invictus. Invictus का मतलब होता है अनबीटन और अनडेफिएटेड। ओके, अनबीटन मतलब जिसको कोई हरा नहीं सकता और जिसको कोई डेफिएट नहीं कर सकता, उसके सामने लड़ तो सकते हैं मगर उससे जीत नहीं सकते। ओके, तो Invictus का मतलब ये है। तो ये जो poem लिखे हैं वो बहुत ही फेमस पोएट है, ओके, जिसका नाम है विलियम ऑनेस्ट हैनली। तो ये poem स्टार्ट करने के पहले मैं इसके बारे में कुछ बताना चाहूँगा कि ये poem इन्होंने लिखी है उस वक्त इनके पैर का ऑपरेशन चल रहा था और उनका पैर काटा जा रहा था। तो ये poem जो है वो बहुत ही मोटिवेशनल है क्योंकि ये poem के वक्त उनका ऑपरेशन हो रहा था और ये poem उन्होंने तब लिखी थी जब उनका ऑपरेशन हो रहा था और कुछ रीज़न की वजह से उनका पैर काटा जा रहा था। तो हमें इस poem से बहुत ही इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, बहुत ही मोटिवेशन लेनी चाहिए। तो चलो देखते हैं इस poem से हमें कितनी सीख मिलती है और हम अपनी लाइफ के अंदर कितने चेंजेस लेके आ सकते हैं इस poem को सीख कर। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम इस poem का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। एक एक करके एक पैराग्राफ रीड करेंगे, उसका मतलब समझेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। Out of the night that covers me black as pit from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. Unconquerable का मतलब ही होता है अनबीटन और Invictus. ओके, तो पीट का मतलब होता है एक होल जो ग्राउंड के अंदर बहुत ही गहरा खोदा हो। ओके, तो यहाँ पे आप लोग ने देखा है कि पहले लाइन में उन्होंने जिक्र कर दिया है नाइट का। तो वो बता रहे हैं कि पोएट जो है वो कहना चाहते हैं that night, वो जो हॉस्पिटल में जब एडमिट थे तो आप खुद समझ सकते हो कि क्या मेंटालिटी होगी उस वक्त उनके दिमाग में, कैसे कैसे ख्यालात आ रहे होंगे। तो यहाँ पे उन्होंने नाइट को इसीलिए यूज़ किया है, जैसे कि हार, नो, नहीं, नेवर, फेल, गिव अप, है ना, सैडनेस, उदासी, बुरा दिन। तो ये सारी चीज़ें वो मतलब बता रहे हैं कि मतलब उस नाइट जब उनका ऑपरेशन हो रहा था उस वक्त उन पर क्या बीती होगी। ओके, तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि वो सारे नेगेटिव वर्ड्स उनके दिमाग के अंदर घुस रहे थे, जिसको वो कंपेयर कर रहे हैं नाइट से। ओके, तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि भले ही मेरी लाइफ में कितने भी प्रॉब्लम्स आए, भले ही मेरे लाइफ में कैसी भी सिचुएशन आए, मगर मैं गॉड से क्या कहूँगा, thanks. क्यों thanks कहूँगा?
क्योंकि मेरी सोल है जो है वो अनकॉन्क्यूरेबल है। तो वॉट एवर गॉड्स भी बोल रहे हैं, हाँ, तो ये वो मतलब थोड़ा सा विश्वास नहीं करते, थोड़ा सा बिलीव नहीं करते गॉड पे, तो वो फिर भी बोल रहे हैं कि थैंक्स टू गॉड। क्यों? क्योंकि कैसी भी चीज़ें आए, कैसे भी आ, मेरे दिमाग में ख्याल आए और कैसी भी मेरे पे सिचुएशन आए, कोई भी चीज़ मुझ पर अटैक करे, मगर जो मेरी सोल है वो उसको कभी हरा नहीं पाएगी। तो ये इतने चैलेंजिंग ऐसी हालत में भी वो उनके जो दिमाग में है ऐसे आ, मतलब मोटिवेशनल चीज़ आ रही है कि वो खुद को मतलब स्ट्रॉन्ग बता रहे हैं, ठीक है, जबकि उनका खुद का एक पैर जो है वो काटा जा रहा है जो उनसे अलग होएगा और शायद वो ठीक से कभी चल नहीं पाएंगे। तो ऐसे हालात में हम जो है अपने आप को संभाल नहीं पाते, मगर इन्होंने क्या बताया है, भले ही मेरा बदन कमज़ोर हो मगर मेरी जो आत्मा है, जो मेरी सोल है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा ताकत है और मैं उसे कभी हारने नहीं दूंगा। ओके, तो चलो दोस्तों आगे का एक और पैराग्राफ पढ़ते हैं। In the fell clutch of circumstance I have not winced nor cried aloud under the bludgeonings of chance. My head is bloody but unbowed. तो यहाँ पे क्या बताया गया है, फेल क्लंच। फेल क्लंच का मतलब होता है कोई ट्रैप, कोई जाला ऐसा, ओके। और सर्कमस्टेंस तो आप लोगों को पता है। विंस का मतलब होता है जार्क विद द पेन, अपने दर्द से कर्राना, ओके। और ब्लड यूनिंग्स का मतलब होता है violent beating with a club, जो आपको यहाँ पे लेफ्ट में ही सारे मीनिंग्स दिए हुए हैं, ओके। तो आप इसको गो थ्रू करिए जब भी आप लोग टेक्स्ट बुक पढ़ रहे हो, ओके। और यहाँ पे और भी चीज़ दी गई है, अनबो। अनबो मतलब होता है किसी के सामने झुकना नहीं, किसी के सामने अपनी नाक को टेकना नहीं, ओके। तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि वो कितने स्ट्रांग है। यहाँ पे वो क्या बता रहे हैं कि आ, कैसी भी सिचुएशन आए, पोएट बता रहे हैं कि बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम्स आए, मैं बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम में भले ही फंस जाऊँ और मैं कभी रोऊंगा नहीं, मैं उसे अच्छे से बेयर करूँगा और उसको हराऊंगा। वो कह रहे हैं कि मेरी किस्मत चाहे कितनी भी ख़राब हो, भले ही मेरा पैर कट गया तो मैं अपनी लाइफ को आगे कैसे सर्वाइव करूँगा, ये नहीं सोच रहे वो। वो बता रहे हैं कि मेरा जो है कंट्रोल कितना है अपनी सोल पर, कि वो कभी किसी के सामने घुटने नहीं टेकेगी, वो अपनी नाक नहीं रगड़ेगी।
ऐसा वो बता रहे हैं और वो बोल रहे हैं I have not winced nor cried. तो उनका पैर चले गया तो वो एक पैर को लेके ऐसा नहीं बैठे हैं कि मेरा पैर चले गया, मेरा पैर चले गया और वो रोते बैठे। तो उन्होंने क्या बोला कि मतलब भले ही मैं एक पैर चले गया मगर मेरा सर तो है जो मतलब सही ठिकाने पे है, और वो मेरा सर तो है जो किसी के सामने झुका नहीं। तो वो ऐसा बता रहे, अनबो नहीं हुआ मतलब झुका नहीं। ओके, तो my head is bloody but unbow. Okay, तो ये चीज़ बताइए। अभी देखते हैं हम थर्ड पैराग्राफ में वो क्या मोटिवेशनल बातें कर रहे हैं। Beyond this place of wrath and tear looms but the horror of shade, and yet the menace of air find the shall find me unafraid. तो आपको पता है व्रेथ का मतलब क्या होता है, एंगर, है ना, गुस्सा, and tear. Okay, beyond this place of wrath and tear, तो आज मैं ऐसी ज़िंदगी के पड़ाव पर खड़ा हूँ जहाँ पर दूर दूर तक के हंसी का ठिकाना नहीं। क्या है मेरे आसपास में? सिर्फ रोना है और बहुत सारा गुस्सा और बहुत सारे प्रॉब्लम्स, मुश्किलें, मुसीबत, धोखा और डरों से मैंने अपने सारे जालों के अंदर जो है पूरा जकड़ गया हूँ और हर जगह आंसू ही आंसू है। तो ये बताते हुए वो बोल रहे हैं looms but the horror of a shade, है ना, जैसे कि हर चीज़ जो है धुंधला धुंधला दिखाई दे रही है, मुझे मेरी मंजिल नहीं दिखाई दे रही है, मगर फिर भी मैं इन चीज़ों से डरूंगा नहीं। ये, ये जो धमकी है, ये जो मिनेंस है, हाँ ओके, तो ये जो सारी जो चीज़ें मेरे पर हावी हो रही है, जो अटैक हो रही है, मैं इनको पास नहीं होने दूंगा। ओके, मैं इनको फेल करके रहूँगा, मैं इनको अपने ऊपर हावी नहीं होने दूंगा। इन सारी परेशानियों को अगर वो चाहते भी है कि वो मुझसे जीत जाए तो मैं उनको जीतने नहीं दूंगा। And I will find और, uh, find and shall find me unafraid. तो वो ऐसा कहते हुए अपने आप को स्ट्रांग बता रहे हैं, यहाँ तक कि उनका पैर जो है वो काटा गया है, उसके बाद में भी वो इतनी हिम्मत दिखा रहे हैं। Okay, it's matter not how to strait the gate, how charge with punishment the scroll, I am the master of my fate, I am the captain of my soul, by William Ernest Henley.
ओके, तो ये लास्ट पैराग्राफ में बहुत ही मोटिवेशनल वर्ड्स लिखे हैं इन्होंने। ओके, तो ये क्या बता रहे हैं कि मेरे लाइफ में अब चाहे कितने भी बुरे दिन आए और कैसी भी मतलब worst out of worst situation आए, बुरी सी बुरी सिचुएशन आए, तो मैं उसको क्या करूँगा, टैकल कर जाऊँगा, मैं उसको ओवरकम करूँगा, उससे ऊपर आऊँगा, उभरूँगा, उसके साथ में रोता नहीं बैठूँगा, क्योंकि मैं ही अपनी लाइफ के अंदर अपने सोल का मालिक हूँ, है ना। मैं जो हूँ अपने सांस के ऊपर कंट्रोल कर सकता हूँ। ये जो मेरी सोल है, ये जो मेरी सांस चल रही है, तो इस सारी चीज़ों के साथ में मैं अपने सोल को क्या करूँगा, कंट्रोल करूँगा। ओके, तो ये ये चीज़ बता रहे हैं और वो बता रहे हैं कि मैं इस चीज़ का मास्टर हूँ, मैं इस चीज़ के अंदर बहुत ही माहिर हूँ, ऐसा बता रहे हैं। तो मैं क्या करूँगा, सिर्फ प्रोग्रेस करता जाऊँगा, डेवलप होता जाऊँगा और मैं छोटी सी छोटी सिचुएशन, जितनी बड़ी से बड़ी सिचुएशन आएगी, उन सारी चीज़ों को मैं झेलूँगा और आगे बढ़ूँगा। वो कहते हैं ना, डूबते को एक तिनके का सहारा जो है वही काफ़ी है। तो भले ही जो हमारे पोएट हैं उनका पैर कट हो गया है, मगर वो अपनी हिम्मत नहीं हार रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं, हम सबको बता रहे हैं, हम सबको इतना प्यारा मैसेज दे रहे हैं कि हमको कभी गिव अप नहीं करना चाहिए। नहीं तो देखो, आप लोग ने भी देखा होगा स्टेशन पे किसी का एक हाथ सिर्फ ऐसा आड़ा टेढ़ा भी है, टूटा भी नहीं है, काटा भी नहीं गया है, तो फिर भी वो लोग बेचारे भीख मांगते हैं। Okay, so instead of that उन सबको कहीं ना कहीं उनसे जितना बन पड़ता है उनको उस चीज़ के लिए जॉब करना चाहिए, ताकि वो खुद अपने हाथों की कमाई हुई रोटी को खाएं, ना कि मतलब भीख मांगते हुए। तो जा, जो कि हम लोग को पता चलता है हमारे पोएट से, यहाँ तक कि उनका पैर काटा गया तभी भी वो इतने बड़े पोएट बने, इतने बड़े राइटर बने और पूरे वर्ल्ड में फेमस हुए, पूरे इंग्लैंड में फेमस हुए। ओके, सो हमारे ऊपर कभी भी कोई सिचुएशन आती है और कोई प्रॉब्लम्स आती है तो हमको उसको टैकल करना है, उससे ओवरकम करके हम लोग को आगे सक्सेसफुल के लिए हमें पैरामीटर्स फाइंड करना है। हमें ऐसा नहीं कि मतलब जो चीज़ हो, हो रही है हमारे साथ उसी को पकड़ के सौ जन को कहानियाँ सुनाओ, रोते रहो, तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। Okay, so I hope so आपको ये poem पसंद आई होगी और आप आपकी लाइफ में ऐसे ही आगे बढ़ते जाएंगे और सिचुएशन को टैकल करते जाएंगे। यहाँ पे बहुत अच्छा सा लोगो बनाया गया है, बहुत अच्छी सी ड्राइंग है। I am the master of my fate, I am the captain of my soul. तो इस चीज़ के बारे में आप लोग ज़रूर ध्यान में रखोगे। इवन कोई से भी एग्ज़ाम्स, कोई से भी आपकी रियल लाइफ में कोई सी भी सिचुएशन आए, उसको गिव अप करने के पहले इस poem के बारे में आप ज़रूर सोचेंगे। ओके, So thank you so much for watching. Kindly like my video and do let me know if any doubt comes to you. Okay, please comment it. I will be going to solve your doubt. Okay, thank you so much for watching.